हमारे विभिन ज्यान वर्धक कारिक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कारिक्रम सबसे पहले तो मार्च के महीने को बहतर बनाने के लिए आपको किस तरह के उपाए अपनाने हैं आज आपको यही हम बताएंगे और यह सारी जांकारी आपको देने के लिए स्टुडियो में मौझूद है हमारे साथ हमारे बेहत खास मेहमार दफेमस पामिस्ट एस्ट्र लॉजर इंवस्ट्व एक्सपर्ट प्रोफेसर धरमींदर शर्माजी नमस्कार सर नमस्कार सर समय कै के मंद को बहतर बनाने के लिए क्या उपाय अपना है आए दर्शो को बात करते हैं मार्च का महिना और मेश राशी हाला कि जिन जात्कों की मेश राशी है यह राशी अपने आप में बहुत विशाल है और अपने आप में उत्तम फल प्रतान करने वाली यह राशी मानी गई है. हलाकि, इस राची के जातक काल्पनिक से होते हैं, बहुछ जदा भावनाओं में बहने वाले और किसी भी चीज को एकदम करने में उस्सुक हो जाते हैं. तो राची तो आपकी अच्छी है, इसी बात नहीं है और भावनाशील हर्दे जिसका होगा वो जीवन में बहुत कुछ कर गुजरने की उसकी तमनाई होती है आपकी राशी है मार्च के महीने में हम क्या करें हलाकि इसी मार्च के महा में हम हुली से अफगत भी होंगे यानि के हुलास्तक भी इसमें रहेंगे और हुली में फाग का जो एक आनन्द होता है वो भी आप सब लोग उठाएंगे और मार्च में ही चार तरिक की महा शिवरात्री है और कई बार आप बाद में कारेकरम सुनते हैं तो चार मार्च की जो महा शिवरात्री है उसके विसेस कारेकरम हमें क्या करने होंगे ये सारी चीजें भी हम आपको बताएंगे इसलिए कहते हैं जिसने यूट्यूब पर सस्क्राइब ना किया हो जरूर करें ताकि नई नई आने वाली बहुत सारी जानकारियों से आप वंचित ना रह जाएंगे अब देखिए का आपकी राशी मेश है आपकी राशी के जो स्वामी है वो मंगल है मंगल मंगलता के भी सूचक है हाला कि भूमी के पुत्र है और विरता के भी परिचायक हैं सूचक है तो कहीं न कहीं एक अदम में सहास आप लोगों में होता है कहीं न कहीं जो चीज़ शायद कोई व्यक्ति मना कर दे उसको आपका मन करता है कि ये काम हम करेंगे ये कारें हम करेंगे तो इस प्रकार की बहुत सारी सकारात्मक सोच आपके हर्दे में होती है आपके लिए में मार्च की कुछ तारीके बता रहा हूँ मेश राशी वाले जातक थोड़ा सा उन तारीकों में आठ तारीक आठ मार्च और साथ में ही नौ मार्च जिनकी मेश राशी है थोड़ा अलट रहें उस दिन सुबा सुबा उटकर करके जो भी आपके अराद्धी है इस्ट है उनकी आप साथ ना करें शुब तारीकें वैसे तो शुब समय व्यक्ति के जीवन में हर समय होता है अगर भगवान उनका साथ दे और उनके भाग्य का जो सितारा है वो उनका साथ दे आप जिस रासी से संबंद आप रखते हैं आप देखो बहुत लोग कई वार हमें पूछते हैं कि सर्मा जी हम अपनी राशी को कैसे पहचाने कि हमारी रासी मेश है या हमारी राशी क्या है बहुत साधरन सी बात आपको बता देते हैं आप अपनी जनम की राशी को जो आपकी जनम का मैप बना है अगर आपकी कुंडली बनी है आपकी जनम पत्रिका में आप ये देख लें कि चंद्रमा कहां बैठे हैं अगर चंद्रमा एक नंबर के साथ बैठे हैं तो आपकी मेश राशी है एक से लेकर के बारा नंबर जो होते हैं अलग-अलग राशी के होते हैं तो आप वहां से बहुत आसानी से सारी चीज़े पहचान सकते हैं जिन लोगों की जनम की राशी मेश है या पुकारते नाम की राशी मेश है वो मार्च को बहुत सुन्दर बनाने का प्रियास करें हर छण को कीमती समझ करके उसको अच्छा बनाने का हमें प्रियास करना चाहिए आप एक काम करें मेश राशी वाले जातक चाहे महिलाएं हों पुरुषों कोई भी हों पांच हर्मान चालीसा की पुस्तके ले लें पांच हर्मान चालीसा की पुस्तके जी हां और पांच हर्मान चालीसा की पुस्तके हर मंगलवार आपको मंदिर जाना है और यदि संबब हो तो हर मंगल बार पांच हर्मान चालीसा की पुस्तकें वित्रित करें सरद्धालूओं को देवे और वही हर्मान जी को नमशकार करके उनको परसाथ चड़ा में उनसे जीवन की दिव्यता का आशिरवाद पराप्त करें धरा को वसंद्रा को रत्न परसीवनी कहा गया है इस धर्ती को रत्नों की जनम दात्ति नी कहा गया है चोदा रत्नों की भी बात करें या वीर सपुतो की हम बात करें इस धर्ती ने नाना परकार के रत्नों को जनम दिया है उन में से कहीं भी एक खुबी हम सब के अंदर हो ऐसा आप उस जगजनी से प्राथना किया करें यानि कैसे करें मंगलवार की सुबह आप उठें और सबसे पहले उस धर्ती माता को प्रणाम करें जिनकी मेश राशी है हाला कि धर्ती को प्रणाम करना सभी के लिए करना चाहिए लेकिन अगर हम कई बार कुछ चीजे उपायों के तोर पर ले जाते हैं तो मेश राशी वाले जातक आलस से न करें कई बार व्रश राशी के जातक कुम राशी के जातक आलस से कर जाएं लेकिन मेश रासी के जातक को प्रत्वी नमन करना ही चाहिए इस बात को आप गिरा बांद ले अब मार्च हो अप्रेल हो मेह हो जून हो कोई भी मैना हो आपको धरती माता को जब सुबा उटते हैं तो मेश रासी के जातक धरती माता को प्रणाम अवश्या किया करें धरती पर हैं करागरे बस्ते लक्षमी करमद्य सरस्वती तो अपनी हतेलियों को देखते वे मेश राशी के चातकों को ये मंत्र पढ़ लेना चाहिए ये केवल अपनी सबसे पहले उठते हतेलिया देखें फिर प्रतिमाता को प्रणाम करें आगे का उपाय बता देते हैं बहुत आपक हुई दाल ले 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 दली हुई लाल मसूर की दाल तकरीवन पांच मुठी ले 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 आप सुन रहे ना पांच मुठी मसूर की दली हुई दाल ले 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 और गेहुं जो है वो कम से कम हमें पांच किलो लेना पांच किलो गेहुं ले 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 और गेहुं को थोड़ा सा दल ले लें, यह उंगे जो दलिया मिलता, और ईसमें पाँज मुठी मसूर की डाल मिला दें, दली हुई, और dość अब तेन मंगलوार या चार मंगलوार आप मार्च के महा में पक्शियों को डालते हैhem, देख लेना बहुत बहुत शुर्द आपको इसका फलकी प्रापती होगी, और जिन लोगों की मेश डाशी है चाहे वो मेल फेमिल हो आपको अपने घर में हमींसे मंगल इंतर रखना चाहिए मंगल वी साह एंतर चाहे भोजबत्र पे किसी से बनवा ले है और या आप उसको बजार से ले आए मंगल आविसा इंतर आपके जो आप जहां बैटकर के पूजा करते हैं वह होना चाहिए और यह जो मार्च का महीना है हुलास्टक से भी आप हम गुजरेंगे खास दोर से हुलास्टक में बहुत लोग आपको मना कर देते हैं आप पूजा ना करें ऐसा ना करें पर ऐसा मेरा मानने नहीं है आप सास्तर सम्मत भी यदी समझते हैं तो ये दिन पूजा पाट के लिए बड़े मुफीद बाने गए है लाल रंग का तिलग लगाना में इश्राशी को चाहिए मंगल वी साइंतर घर में रखना चाहिए और नौ मुखी रुद्राक्ष लाल धागे में पिरो करके आपको अपने कले में मंगल वार की प्रातकाल धरन करें और चाहें उसको जीवन भर पहन के रखें ऐसा आप मार्च में जरूर करें और एक ध्यान रखें होली का जिस रात को दहन की जाती है वो रात साधनाओं के लिए सिद्धी के लिए बरी परशस्त मानी आती है हम उस रात्री में ऐसे क्या विस्यस करेंगे ये सारी चीज़े में इस रासी वाले जातक जानना न भूले और वो पाए करना न भूले इसी सरंखला में एक चीज़ आपको हम बता दें या चार मंगलवार हम पक्ष्व को डालते हैं अन्य लोग ये उपाई भी कर सकते हैं और साथ में हनमान चालीसा जो हमने बाटने को बोला है और महानमान जी को परसाच चड़ाने को बोला है ये जरूर करें मंगल विशायंतर संभावता जिनकी मेश रासी जनम की मेश रासी है हमेशा से आप मेश रासी मानते आए हो मंगल विशायंतर भी आप अपने घर में जरूर पदा रहें इस्थापित करें आपको बहुत अच्छा आप मिलेगा और एक सूचना जैसा कि आप बहुत लंबे समय से हमारे विविन परकार के आध्यात्मिक महापूजन का हिस्सा बनते हैं तो आध्यात्मिक महापूजन जिसमें हम ट्रक्टिकली आपके हाद से विशेश परकार की पूजाएं कराते हैं है ना विशेश परकार की कभी कभी लक्ष्मी पूजाएं कराते हैं कभी नमग्रह पूजाएं कराते हैं तो कभी और विसेश प्रकार की हम आपसे सेमिनार में आपको बुला करके विसेश प्रकार की हम पूजाएं कराते हैं लास्ट समय जैसे हम लोग सब सीता मणी गए और महा विसेश प्रकार का अध्या को डवलब करने चैये पूजा के माद्यम से करने दान के माद्यम से करने किसी भी रूप में करने उतना हमारे लिए बहुत ज़़धा लाबकारी रहता है उमीद करता हूं मेश राशी वाले जातकों को ये लगू विशेश शांग जरूर कहीं ने कहीं लावानुवित अवश् इसी तरह से अगर आप चाहते हैं कि जीवन को किस प्रकार से सुधारा जाए, कैसे बहतर बनाया जाए ये अगर आप जानना समझना चाहते हैं, समस्याओ का समधान प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए आप शर्मजू से मुलाकात कर सकते हैं, आप पोसनल अपॉइंटमेंट ले सकते हैं या वो लोग जो कहीं दूर दराज रहते हैं और मुलाकात कर पाना उनके लिए मुम्किन नहीं हो पा रहा है तो ऐसे में वो कॉल अपॉइंटमेंट ले लें कॉंटाक करने का समय रहेगा सुबह 10 बजों से लेकर शाम के 6 बजों के बीच में यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूले चलें की दीज़े उच्वासत नमस्कार मुझे ये अंदर से विश्वास हो रहा था कि जो चीज 2-3 मैं ढूंड रही हूँ क्योंकि थोड़ी बहुत मैं भी भगवान में आस्था रखती हूँ तो मैं ये सोची थी कि मुझे वो चीज़े मिल जाएंगी और येली मुझे आज यहां बैटके ऐसा लगा जो आपने 2-3 चीज़े करने के लिए बताई है कि शायद मेरी समस्याओं का हल शुरू हो गया आस्थे 28 फरवरी पटना, 14 मार्च मुंबई, 27 मार्च लुधियाना, 4 अप्रेल लखनव, 17 अप्रेल पटना, 26 अप्रेल जैपूर अन्य दिनों में शर्मा जुय अधिकतर दिली में रहते हैं अपॉन्मेंट के लिए संपार्ग करें संपार्ग सूत्र 9268-319743, 81309-48703 और 95822-48029 हमारे विभिन ज्यान बर्धक कारिक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्स्क्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सके हमारा कारिक्रम सबसे पहले और अधिक जानकारी के लिए फेस्बुक पेश को लाइक करना न भूलें